हेलो फ्रेंड, कैसे आप सभी लोग? उम्मीद है मस्त होंगे, चकाचक होंगे, खुश होंगे। चलिए तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध नगर स्थल और उनके उपनाम की। ये पढ़ो फिर किसी भी एग्जाम से लड़ो, इस उद्देश्य के साथ हम लोग आज सीरीज लेके आए जिसका नाम है मध्य प्रदेश बुलेटिन। 10 मिनट में एक नंबर पक्का। आइए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग बात करेंगे कुछ बहुत शानदार शहरों की जिनके कुछ उपनाम हैं जहां से प्रश्न बनते हैं। तो सबसे पहले बात करने वाले दोस्तों अमरकंटक की। अमरकंटक मध्य प्रदेश के अनूपपुर जिले में एक जगह है, ठीक है, जहां से नर्मदा नदी निकलती है और उसी को कहा जाता है पर्यटनों का तीर्थराज। बहुत इंपॉर्टेंट है, अमरकंटक को पर्यटनों का तीर्थराज कहा जाता है क्योंकि अमर नर्मदा जैसी पवित्र नदी वहां से निकलती है, ठीक है। सोन नदी भी यहीं से निकलती है और जोजिला नदी भी निकलती, तीन नदियां निकलती हैं। इसके बाद देखिए मध्य प्रदेश का रेणुकूट कहा जाता है, रेणुकूट दोस्तों यूपी में एक जगह है, ठीक है, सोनभद्र करके एक जगह है, वहां पे एक जगह है रेणुकूट। और रेणुकूट में रेणुकूट वो जगह है जहां भारत में सबसे ज्यादा बॉक्साइट मिलता है रेणुकूट में, और मध्य प्रदेश में अमरकंटक में बॉक्साइट सबसे ज्यादा मिलता है, इसलिए अमरकंटक को रेणुकूट भी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। फिर बात करेंगे हम लोग उज्जैन की। दोस्तों उज्जैनों को मूर्तियों का नगर कहा जाता है। बहुत मूर्तियां, कहते हैं कि एक बोरा चावल लेके जाओगे और एक एक दाना भी अगर आपने चढ़ाया तो उज्जैन में भगवान इतने हैं कि भाई दाने कम पड़ जाएंगे पर भगवान नहीं पड़ेंगे, ठीक है। मूर्तियों का शहर कहा जाता है। और उज्जैन में आपने देखा होगा आ, महालोक भी बन गया है, वहां पे बहुत सारी मूर्तियां और लगा दी गई हैं, तो इंपॉर्टेंट है। क्षिप्रा नदी के किनारे है, महाकाल की नगरी भी कहा जाता है, मंगल ग्रह की जन्मभूमि कहते हैं, ठीक है, मंगल ग्रह की जन्मभूमि, ठीक है। विक्रमादित्य की नगरी भी कहते हैं, विक्रमादित्य की नगरी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। अवंती की राजधानी रहा था उज्जैनी, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे जबलपुर की, बहुत इंपॉर्टेंट है। जबलपुर को संगमरमर की नगरी कहते हैं। क्यों कहते हैं भाई? जबलपुर के भेड़ाघाट में सफेद संगमरमर बहुत ज्यादा मात्रा में मिलते हैं, इसलिए इसे संगमरमर की नगरी कहा जाता है। न्यायिक राजधानी कहते हैं क्योंकि हमारा जो हाईकोर्ट है वो जबलपुर में है। इसके बाद देखिए आम नगरी, ठीक है, आम नगरी या रक्षा नगरी भी कहा जाता है क्योंकि ऑर्डिनेंस फैक्ट्री भी यहाँ पर है जबलपुर में, इसलिए इसे आम नगरी या इसे रक्षा नगरी कहा जाता है। बावन तालों का शहर, दोस्तों जबलपुर को बावन तालों का शहर कहा जाता है। बहुत सारे यहाँ पे ताल हैं, बावन ताल हैं, इसलिए इसे बावन तालों का शहर कहा जाता है। संस्कार राजधानी आचार्य विनोबा भावे के द्वारा कथित, आचार्य विनोबा भावे को आप लोग जानते होंगे, उन्होंने इसको संस्कार नगरी का नाम से शोधित किया, तो जबलपुर को संस्कार नगरी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, संस्कार राजधानी कहा जाता है, विनोबा भावे ने इसके बारे में उल्लेख किया है। इसके बाद भिंड मुरैना की बात करेंगे। भिंड मुरैना को बागियों का गढ़ कहा जाता है, बागियों का गढ़। आपको पता है चंबल नदी यहाँ से बहती, तो क्या बाग आ, बहुत सारे यहाँ पर क्या देखने को मिलेंगे, बीहड़ देखने को मिलेंगे। उन्हीं बीहड़ों में जन्मे बागी, मतलब जो आ, सरकार के खिलाफ हो जाते हैं उन्हें बागी कहते हैं। तो बागी के प्राचीन समय में डाकुओं का निवास हुआ करता था, बागियों का गढ़ कहा जाता है भिंड मुरैना को, याद रखिएगा। इसके बाद सिंगरौली की बात करेंगे दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे मध्य प्रदेश की सिंगापुर कहा जाता है। सिंगापुर स्वास्थ्य, परिवहन, शिक्षा और रोजगार की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सिंगापुर कहते हैं सिंगरौली को, और ऊर्जा राजधानी भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर बड़े बड़े पावर प्लांट हैं। मध्य प्रदेश या भारत के सबसे बड़े पावर प्लांट यहाँ पे लगे हुए हैं। कोयला बहुत अधिक मात्रा में देखने को मिलता है, इसलिए मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी कहा जाता है। फिर बात करेंगे मुरैना को। दोस्तों मुरैना को सरसों की नगरी कहा जाता है। पूरे मध्य प्रदेश में सर्वाधिक सरसों यहीं पर होता है। शहद का जिला भी कहा जाता है, क्योंकि मध्य प्रदेश में शहद भी सबसे ज्यादा मुरैना में ही होता है। ठीक है, गजक वगैरह भी यहाँ पे मिलती है। इसके बाद बात करें खजुराहो को। खजुराहो को शिल्प कला का तीर्थ कहा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। खजुराहो को शिल्प कला का तीर्थ कहा जाता है। ठीक है, तान हर साल यहाँ पर क्या है, एक उत्सव भी मनाया जाता है, संगीत उत्सव मनाया जाता है। ठीक है, इसके बाद बात करेंगे सिवनी। सिवनी को मध्य प्रदेश का लखनऊ कहते हैं भाई, रेशम उत्पादन के कारण। पूरे भारत में सबसे ज्यादा जो रेशम होता है वो लखनऊ में होता है, और हमारे यहाँ सबसे ज्यादा सिवनी में रेशम होता है, उसी कारण मध्य प्रदेश को मध्य प्रदेश का लखनऊ कहा जाता है सिवनी को, याद रखिएगा, मध्य प्रदेश का लखनऊ। इसके बाद बात करें मंदसौर को, पशुपति की नगरी कहा जाता है दोस्तों, सिवना नदी के किनारे, सिवना नदी के किनारे पशुपति का मंदिर आपको मंदसौर में देखने को मिलेगा। और यहाँ पे सर्वाधिक मात्रा में अफीम बोई जाती है, अफीम उगती है, इसीलिए इसे अफीम की नगरी भी कहा जाता है। फिर बात करेंगे बालाघाट को। जैसा कि आपको पता है बालाघाट में बड़ी बड़ी मलाजखंड की खदानें हैं जहां पे तांबा मिलता है, इसलिए इसे तांबा नगरी कहते हैं। और मैग्नीज की, ठीक है, मैग्नीज की खदानें भी आपको कहां पे देखने को मिलेंगी, बालाघाट में, इसलिए इसे मैग्नीज नगरी भी कहते हैं। ठीक है, मैग्नीज नगरी और तांबा नगरी इसे कहा जाता है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना बालाघाट को। बालाघाट का सेक्स रेशो सबसे ज्यादा है हमारे मध्य प्रदेश में। ठीक है, सबसे ज्यादा बारिश भी बालाघाट में होती है और मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा वन भी आपको बालाघाट में देखने को मिलेंगे। बालाघाट में वन सब सर्वाधिक है, बारिश सबसे ज्यादा होती है, सेक्स रेशो सबसे ज्यादा है, यानी कि लड़कों एक हजार लड़कों पे लड़कियां ज्यादा हैं। इसके बाद इंदौर की बात करें, मिनी मुंबई कहा जाता है भाई, मिनी मुंबई कहा जाता है इंदौर को। मध्य प्रदेश की सिलिकॉन वैली कहा जाता है, मध्य प्रदेश की सिलिकॉन वैली है। सिलिकॉन वैली का मतलब सिलिकॉन वैली एक ऐसी जगह है जहां पर IT कंपनियां सर्वाधिक हैं, तो मध्य प्रदेश में IT company सर्वाधिक कहां है, इंदौर में है, इसलिए मध्य प्रदेश की सिलिकॉन वैली कहा जाता है। व्यावसायिक नगरी कहते हैं, व्यावसायिक नगरी कहते हैं क्योंकि सबसे ज्यादा व्यवसाय जो होता है इंदौर से ही होता है, और मध्य प्रदेश का मैनचेस्टर भी इसे कहा जाता है। मध्य प्रदेश का मैनचेस्टर इसे कहते हैं क्योंकि इसी के बगल में पीतमपुर आपको देखने को मिलेगा। कटनी की बात करें, कटनी को चूना नगरी कहते हैं भाई, कटनी को चूना नगरी कहा जाता है। ठीक है, कटनी को क्या कहते हैं, चूना नगरी। वैसे सतना में सर्वाधिक चूना होता है, पर कटनी को चूना नगरी कहा जाता है, याद रखना। चूना देखो, चूना खाते तो जीवान कट जाती है। और कटनी को सलीमाबाद भी कहा जाता है, कटनी को सलीमाबाद कहते हैं और चूना नगरी के नाम से जानते हैं, आपको याद रखना है।
इसके बाद बात करेंगे हम लोग दोस्तों मांडू की। तो मांडू के बहुत सारे नाम है, मांडू के धार में आता है, ठीक है, धार में आता है। आनंद की नगरी, जॉय ऑफ सिटी कहा जाता है, आनंद की नगरी जॉय ऑफ सिटी कहा जाता है। परित्यक्त शहर कहा जाता है। यहाँ पे बहुत सारे महल आपको देखेंगे, देखने को मिलेंगे। असरपी महल, ठीक है, आपको दाई का महल मिल जाएगा, रानी रूपमती महल मिल जाएगा, जहाज महल देखने को मिल जाएगा, हुसंग शाह की आपको यहाँ पर हुसंग शाह का आपको यहाँ पर मकबरा देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर आपको नीलकंठ का मंदिर देखने को मिलेगा। बहुत शानदार जगह है जिसका नाम है आनंद की नगरी, सिटी ऑफ जॉय मांडू को कहा जाता है। फिर बात करें मैहर को संगीत की नगरी कहा जाता है, ठीक है, संगीत की नगरी कहा जाता है। मैहर बैंड यहाँ का फेमस है, ठीक है, मैहर बैंड यहाँ पे फेमस है। इसका संगीत राजधानी, दो इंपॉर्टेंट है, संगीत राजधानी भी मैहर को कहा जाता है और संगीत नगरी भी कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक उस्ताद अलाउद्दीन खान, अलाउद्दीन शाह, मुझे नाम या, एकदम से याद नहीं आ रहा है, तो उनके कारण उन्होंने यहाँ पे मैहर बैंड भी बनाया था, प्रसिद्ध है, उनका जन्म हुआ, इसीलिए इसे संगीत की नगरी और संगीत की राजधानी कहा जाता है। मालवा की बात करें, अगर आपको आ रहा है तो नाम याद रखिएगा, अलाउद्दीन नहीं, अलाउद्दीन नहीं यार, उस्ताद, नाम याद नहीं आ रहा, आप कमेंट में बताएंगे, ठीक है। मालवा की बात करें, मालवा को गेहूं का भंडार कहा जाता है और गेहूं की डलिया कहा जाता है। मालवा जो है गेहूं सर्वाधिक होता है, इसलिए गेहूं की डलिया और गेहूं का भंडार मालवा को कहा जाता है। इसके बाद भोपाल की बात करें, झीलों की नगरी कहा जाता है और प्रशासनिक राजधानी कहा जाता है। भोपाल प्रशासनिक राजधानी हमारी और झीलों की नगरी कहा जाता है। ग्वालियर की बात करें तो तानसेन की नगरी और पूर्व का जिब्राल्टर कहा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। जिब्राल्टर इसलिए कहा जाता है, जिब्राल्टर एक दुनिया में एक शहर है जहां पे सर्वाधिक किले हैं और मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा किला, किलों का सिरमौर, किलों का रत्न हमारा ग्वालियर का किला मौजूद है, ठीक है। और इसे पूर्वा का जिब्राल्टर कहा जाता है, तानसेन की नगरी कहा जाता है ग्वालियर को, याद रखिएगा। पचमढ़ी की बात करें, पर्यटक का स्वर्ग कहा जाता है और सतपुड़ा की रानी कहा जाता है। पचमढ़ी को पर्यटक का स्वर्ग और सतपुड़ा की रानी कहा जाता है। होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट यानी कि नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में आती है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और एकमात्र हिल स्टेशन है, एकमात्र हिल स्टेशन है, हिल स्टेशन, एकमात्र हिल स्टेशन है पचमढ़ी। आगे बढ़ेंगे, <clears throat> हनुमंतिया टापू खंडवा में पड़ता भैया, टापू है हनुमंतिया टापू, ये इंदिरा गांधी बांध के बगल में या पुनासा बांध के बगल में है, ठीक है। मध्य प्रदेश का गोवा कहते हैं इसे। हनुमंतिया टापू को मध्य प्रदेश का गोवा कहा जाता है। मध्य प्रदेश का स्विट्जरलैंड भी कहते हैं, पर्यटन की दृष्टि से मध्य प्रदेश का स्विट्जरलैंड कहा जाता है हनुमंतिया टापू को, जो खंडवा डिस्ट्रिक्ट में है। पीतमपुर भारत का डेट्रॉइट कहा जाता है, सबसे बड़ा भैया, बहुत सारे उद्योग हैं यहाँ पर, बड़े बड़े उद्योग आपको देखने को मिलेंगे पीतमपुर में, भारत का डेट्रॉइट कहा जाता है। सागर की बात करें तो मध्य प्रदेश का स्विट्जरलैंड है, ठीक है, ये मध्य प्रदेश का, देखो हनुमंतिया टापू भी स्विट्जरलैंड है और सागर भी स्विट्जरलैंड है। शिक्षा की दृष्टि से जवाहरलाल नेहरू द्वारा कथित, जवाहरलाल नेहरू ने शिक्षा के लिए, क्योंकि यहाँ पर हमारे भारत का, सॉरी मध्य प्रदेश का सबसे पहला university doctor Hari Singh Gour, doctor Hari Singh गौर विश्वविद्यालय खोला गया था, ठीक है। मध्य प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय डॉक्टर हरि सिंह विश्वविद्यालय सागर में खोला गया था, इसीलिए इसे मध्य प्रदेश का स्विट्जरलैंड कहते हैं शिक्षा के मामले में। इसके बाद देखिए बेतवा नदी, मध्य प्रदेश की गंगा कहते हैं बेतवा को, प्रदूषण के मामले में, ठीक है। प्रदूषण के मामले में बेतवा नदी को मध्य प्रदेश की गंगा कहा जाता है। दूषित, इतना पानी इसका दूषित हो गया है, ठीक है। बेतवा नदी कहां से निकलती है? कुमरा गांव से निकलती है, रायसेन के, ध्यान रखिएगा। खंडवा या खरगोन को सुनहरे जिले कहा जाता है, खंडवा और खरगोन को सुनहरे जिले कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। इसके बाद देखिए क्षिप्रा नदी को मालवा की गंगा कहते हैं, क्षिप्रा नदी को क्या कहते हैं? मालवा की गंगा कहते हैं। कुंभ का मेला यहीं लगता है उज्जैन में हर बारह सालों में, ठीक है, बहुत पवित्र नदी है। माही नदी को आदिवासी की गंगा कहा जाता है, धार के सरदारपुर से निकलती है, राजस्थान होते हुए कहाँ चली जाती है। और इसी पे बाणेश्वर, बाणेश्वर धाम, इसी पे राजस्थान में बाणेश्वर धाम जहां पर है आदिवासियों का मेला लगता है, कुंभ कहते हैं जिसे। बेणेश्वर जो धाम जो है, बेणेश्वर धाम है, सॉरी बेणेश्वर धाम कहाँ पर है? राजस्थान में डूंगरपुर के पास में जगह पड़ती है, वहां पर आदिवासियों का कुंभ लगता है, आदिवासियों का कुंभ का मेला लगता है, ठीक है, माही नदी पे ही लगता है, आदिवासी की गंगा कहलाते हैं इसे। इसके बाद देखिए खरगोन की बात करें, खरगोन को नमक ग्रह की नगरी कहा जाता है, खरगोन, ठीक है, खरगोन को नमक ग्रह की राजधानी का नगरी कहा जाता है, याद रखिएगा। यहाँ पे नमक ग्रह का एक बहुत बड़ा मंदिर भी है। रीवा की बात करें, रीवा को सफेद शेरों की भूमि कहा जाता है, यहाँ पे सफेद शेर आपको देखने को मिलेंगे, रीवा को सफेद शेर की भूमि कहते हैं। रतलाम को अंगूर की नगरी कहते हैं, रतलाम में सर्वाधिक अंगूर होते हैं इसलिए अंगूर की नगरी कहा जाता है रतलाम को, ध्यान रखिएगा। धार को भोज नगरी कहा जाता है क्योंकि राजा भोज की राजधानी धार थी तो धार को भोज नगरी कहते हैं। पन्ना को हीरा नगरी कहते हैं और आंवला जिला कहते हैं। पन्ना में सर्वाधिक आंवला मिलता है इसलिए आंवला जिला, और यहाँ पे आपको पता है हीरा मिलता है तो इसे हीरा नगरी कहा जाता है। चलिए बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। अब बात करेंगे नर्मदापुरम, इसको सिटी ऑफ वाटर कहा जाता है, होशंगाबाद को ही नर्मदापुरम नाम हो गया, सिटी ऑफ वाटर कहा जाता है। ये जो नर्मदा नदी दिख रही है, इस पे जो घाट है इसे सेठानी घाट कहते हैं, सेठानी, सेठानी घाट नर्मदा नदी का सबसे प्रसिद्ध और सबसे व्यवस्थित घाट है। कहां पर है? होशंगाबाद नर्मदापुरम में ही है। पाटनगढ़ डिंडोरी, डिंडोरी को पाटनगढ़ के नाम से भी जाना जाता है, इसे चित्रकारों का गांव कहते हैं। बहुत सारे चित्रकार, देखो घरों पे भी चित्रकारी बनी हुई है, बहुत सारे अभी वर्तमान में जो चित्रकार निकल के आ रहे हैं वो डिंडोरी से निकल के आ रहे हैं, ठीक है। करंट अफेयर में भी डिंडोरी से बहुत बड़े बड़े कलाकार चित्रकार आपको नजर आएंगे जो अलग अलग प्रकार की अलग अलग प्रकार की पेंटिंग करते हैं, इसीलिए डिंडोरी को चित्रकारों का या पाटनगढ़ को, पाटनगढ़ को चित्रकारों का गांव कहते हैं। तो इतने मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध नगर स्थलों के उपनाम थे। ये आपकी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको एक बार शानदार तरीके से पढ़ाई करना, रिवीजन करना और आपकी एग्जाम में जाके डायरेक्ट क्वेश्चन आए तो लगा देना।
दस मिनट में एक नंबर पक्का। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय माता दी। आप लोग कमेंट करके बताएं कि कैसी सीरीज लग रही है, क्या आप और भी चाहते हो। अगर आप लोग कमेंट करोगे, अच्छी पॉजिटिव कमेंट आएंगी तो हम लोग रेगुलर एक टॉपिक ऐसा लेके आएंगे जो आपकी एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा। और जल्द से जल्द हम लोग MP SI और MP कांस्टेबल का एक कोर्स भी लॉन्च करने वाले हैं। अगर आप कहोगे तो बहुत बढ़िया तरीके से अवधेश सर के गाइडेंस में और कांस्टेबल और एसआई का व्यवस्थित तरीके से हम लोग कोर्स भी लॉन्च करेंगे, जहां पर हम लोग सीक्वेंस में सभी सब्जेक्ट की वहां पर तैयारी करवाने वाले हैं। चलिए, जय हिंद, जय Bharat, thank you so much, bye bye, take care.